Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Valiant Laboratories Limited guys इस आईपीओ का आज के दिन ओपन होने जा रहा है, जो कि मेन लाइन आईपीओ है। और आज इस वीडियो में जानेंगे हम उसका complete analysis, business model, financial condition, performance, GMP, listing कितना मिलेगा, अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, इन सभी पॉइंट्स को। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज देखिए जो आईपीओ है मेन लाइन आईपीओ सत्ताईस सितंबर आज के दिन ओपन हो रहा है और ये book build issue IPO one hundred forty sorry one hundred fifty two point four six crore का आईपीओ है। 1.09 करोड़ शेयर्स का फ्रेश इशू किया जा रहा है। सत्ताईस को ओपन होगा, तीन अक्टूबर को क्लोजिंग का डेट रखा गया और एक्सपेक्टेड जो अलॉटमेंट का डेट रखा गया पाँच अक्टूबर का और एनएसई बीएसई दोनों में लिस्टेड होगा, नौ अक्टूबर को डेट रखा गया, लेकिन ये डेट प्रीपोन हो सकते हैं। प्राइस बैंड है one hundred thirty three to one hundred forty rupees per share का। लॉट साइज है वन हंड्रेड फाइव शेयर्स की, अमाउंट फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ का मिनिमम पे करना है इसको अप्लाई करने के लिए। वहीं अगर हम यहाँ पे कंपनी के लीड मैनेजर की बात करें तो इसके जो लीड मैनेजर है यूनिस्टोन कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड और लिंक इन टाइम इसके रजिस्ट्रार है। अब अगर हम इसके रिजर्वेशन जो दिया गया क्यू आई बी में fifty percent, H N I में फिफ्टीन परसेंट, रिटेल में थर्टी फाइव परसेंट का ऑफर दिया गया है। प्रमोटर है शांतिलाल शिवजी वोरा, संतोष शांतिलाल वोरा और धन धन वल्लभ वेंचर्स एल एल पी जो कि डी वी एल इसके प्रमोटर है। प्री इशू होल्डिंग हंड्रेड परसेंट का है, पोस्ट इशू seventy four point nine four percent की होल्डिंग्स देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर हम इसके बिजनेस मॉडल की बात करें, नाइनटीन एटी में इनकॉर्पोरेशन किया गया था, जो कि फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है इंडिया में और ज़्यादातर फोकस किया जाता है फार्मासीटा पैरासीटामोल मैन्युफैक्चरिंग करने का, मतलब कि कभी जो है सो पैरासीटामोल का प्रोडक्ट जो होता है ना उसका मैन्युफैक्चरिंग पर जो है सो ज़्यादातर फोकस किया जा रहा है इस कंपनी के द्वारा। और ये कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है पालघर महाराष्ट्र में, जो कि 2000 स्क्वायर मीटर्स की लैंड में फैला हुआ है, जिसका एनुअल टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी है 9000 मिलियन टन पर एनम का। इसकी आर एन डी फैसिलिटी भी कंपनी ने जो है सो कंपनी के पास हो चुका है, जो कि इक्विप किया गया है एनालिटिकल लेबोरेटरी और इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ किया जा रहा है इसके एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स का। प्रोडक्ट्स में यहाँ पे खुद आर एन डी फैसिलिटी भी दिया जा रहा है। अगर हम बात करें इस कंपनी यहाँ पे अगर देखिएगा तो ये जो है सो पारा अमीनोफेनॉल जो कि रॉ मटेरियल्स होता है, जो कि आगे पैरासीटामोल जो कि चाइना से और कंबोडिया से पैरासीटामोल का जो है सो मैन्युफैक्चरिंग कर के लिए जो है रॉ मटेरियल्स का जो है मंगवाती है, इंपोर्ट किया जाता है। उसके बाद कंपनी जो है पैरासीटाम पैरासीटामोल को जो है सो वापस से कंपनी मार्केट में सेल करती है। तीस अप्रैल दो हज़ार तेईस तक कंपनी के पास अराउंड 86 एम्प्लॉयज़ की टीम थी। फिनेंशियल अगर देखिएगा तो 21 में 183.7 करोड़ का रेवेन्यू है और 30 करोड़ का प्रॉफिट है। 22 में 293.4 करोड़ का रेवेन्यू है, प्रॉफिट 27.5 करोड़ का। 23 में 338.7 करोड़ का रेवेन्यू है, प्रॉफिट है 29 करोड़ का। तो कंपनी का फिनेंशियल अगर देखिएगा तो एक टॉप लाइन जिसको हम लोग रेवेन्यू बोलते हैं, एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। फिनेंशियल एवरी फाइनेंशियल यहाँ पे ग्रोथ कर रही है, लेकिन बॉटम लाइन जो है ना, यहाँ पे जो प्रॉफिट बोलते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी टू में थोड़ा सफ़र किया था इसके प्रॉफिट में, ट्वेंटी थ्री में वापस से ग्रोथ किया, लेकिन ट्वेंटी वन कंपैरिजन में भी डाउन में ही देखने को मिला, कम ही देखने को मिल रही है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पर मतलब कह सकते हैं कंपनी का जो है फ्लक्चुए बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन वगैरह किया है इसके बॉटम लाइन में, उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। प्लस यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इसके जो सब्सिडरी कंपनी है जो कि Valiant advance science private limited, इसमें पार्ट फिनांसिंग के लिए मतलब कैपेक्स वगैरह रिक्वायरमेंट है, जिसमें कंपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी का जो है सो सेटअप करना चाह रही है और ये जो है सो सेटअप करेगी स्पेशलिटी केमिकल्स के लिए। और ये साखिया इंडस्ट्रियल एरिया भरूच गुजरात में किया जाए जो प्रपोजल लेके आई थी, इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाह रही है। Plus V A S P L में जो है इन्वेस्टमेंट करना चाह रही है ताकि वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को फंडिंग के लिए जो है इन्वेस्टमेंट करना चाह रही है और जनरल कॉर्पोरेट पर्पज़ के लिए आईपीओ लाया गया है। तो ओवरऑल थोड़ा सा रिस्की देखने को मिला। अगर हम इसके कुछ और पॉइंट्स को डिस्कस करें तो इसके रिस्क में अगर देखिएगा तो कंपनी का यहाँ पे देखिए फिनेंशियल जो है स्ट्रॉन्ग थोड़ा सा देखने को मिला, टॉप लाइन में बस बॉटम में थोड़ा सा सफ़र किया है, लेकिन टॉप लाइन स्ट्रॉन्ग देखने को मिला। रॉ मटेरियल्स के इंपोर्ट की डिपेंडेंसी को रिड्यूस कर रही है, रिड्यूस करने पे काम कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है, इसकी स्ट्रेंथ है। मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी भी जो है ना स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है जे एन पी टी जो कि नवाहा सेवा पोर्ट महाराष्ट्र में, जो कि एक रजिस्टर्ड ऑफिस है मुलुंद वेस्ट मुंबई महाराष्ट्र में, जो कि इंश्योर करता है, जिससे पोर्ट फैसिलिटी जो होता है ना वो इसको मिल एक्सेस करने में ये रेडी हो चुका है, एक्सेस कर सकती है, जिसके कारण जो एक्सपेंड एक्सपेडिएंटली जो इंपोर्ट करती है रॉ मटेरियल्स का या फिर एक्सपोर्ट जो करता है प्रोडक्ट्स का, ये कॉस्ट एफिशिएंट मैनर पे कर सकती है, क्योंकि ये पोर्ट के पास में है, इसका फैसिलिटी जो है पोर्ट के पास में है और हाईली एक्सपीरियंस मैनेजमेंट की टीम है। तो ये इसके कंपनी के जो है सपोर्ट है, स्ट्रेंथ है, लेकिन रिस्क भी, रिस्क क्या है कि इसका जो कंपनी ओनली फोकस किया जा रहा है फार्मा पैरासीटामोल की मैन्युफैक्चरिंग पर ज़्यादातर फोकस किया जा रहा है, मेनली फोकस है, जो कि इसके बिजनेस को अफेक्ट कर सकता है अगर डिमांड में कोई चेंजेस वगैरह आते हैं तो। प्लस मेजॉरिटी जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, ऑपरेटिंग इनकम का जो मेजॉरिटी रेवेन्यू जो है ये डोमेस्टिक मार्केट से किया जा रहा है। फिर गवर्नमेंट रेगुलेशन से भी जैसे थोड़ा सा एक गवर्नमेंट का रेगुलेशन वगैरह भी लगाया जाता है, जिसकी वजह से कंपनी को इम्पैक्ट पड़ सकता है। बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में ऑपरेट कर रहा है, क्योंकि बहुत सारे कॉम्पिटिटर है इस कंपनी के, क्योंकि मार्केट में पैरासीटामोल की प्रोडक्ट्स की बहुत सारे जो है सो इसके सब्सटीट्यूट ब्रांड्स की जो है सो प्रोडक्ट्स है पैरासीटामोल की ही, जैसे डोलो सिक्स फिफ्टी डोलो हो गया, बहुत सारे बहुत सारे कंपनी जो कि मैं नाम भी नहीं बता पाऊँगा इस, बहुत सारे मार्केट में इसी कंपनी सब्सटीट्यूट ब्रांड के जो है सो अदर ब्रांड्स के जो है सो प्रोडक्ट्स है, यही कम, जो कंपनी ये बनाती है। प्लस प्राइसिंग प्रेशर वगैरह लगाया जा सकता है कस्टमर्स के, के से, जिसके कारण कंपनी का बिजनेस को अफेक्ट कर सकता है। हेल्थ केयर इंडस्ट्री में रिफॉर्म्स होना या फिर जो फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग है उसके उसके साथ एसोसिएटेड जो है उसमें अनसर्टेनिटी होना या फिर रीइम्बर्समेंट वगैरह होता है तो कंपनी के जो प्रोडक्ट होता है ना उसके डिमांड और प्राइसिंग में अफेक्ट कर सकता है।
जो रॉ मटेरियल्स कंपनी इंपोर्ट करता है चाइना और कंबोडिया से, अगर इसके इंपोर्ट पर रेस्ट्रिक्शंस लगाया जाता है तो इसके बिजनेस को और ऑपरेशन को जो है सो रिजल्ट को थोड़ा सा इम्पैक्ट कर सकता है। हायर वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट का नीड है। तो ओवरऑल ये थोड़ा सा रिस्की आईपीओ है। तो अगर आप इसमें रिस्क लेना चाहते हो और मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करने का सोचते हो तो ही आप अप्लाई करिए, अदरवाइज अदरवाइज आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि क्या बहुत ज़्यादा रिस्की आईपीओ है। वहीं अगर हम इसके gmp की बात करें तो इसका gmp अपडेट नहीं किया गया, इसलिए लिस्टिंग बता पाना पॉसिबल नहीं है। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.